जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मुझे सात दिनों में 5800 घंटे का watch time मिला है, जो करीब एक लाख व्यूज से आया है। और 21 मई से 27 मई के बीच में मैंने सिर्फ एक ही वीडियो पोस्ट की है। आज मैं आपको सात दिनों के अंदर 4000 घंटे का watch time कंप्लीट करना सिखाऊंगा, लेकिन ये strategy educational, technical, cooking, finance, vlog, entertainment channels और ऐसे ही सिमिलर चैनल्स जहां या तो फेस और वॉइस ओवर यूज होता है या फिर सिर्फ फेस या सिर्फ वॉइस ओवर यूज होता है। आप सभी जानते होंगे कि YouTube channel monetization के लिए हमें चाहिए 4000 घंटे का watch time 365 दिनों में और साथ में 1000 सब्सक्राइबर्स भी। सब्सक्राइबर्स बढ़ाना मुश्किल नहीं होता, क्योंकि वो तो आप लोग रेगुलर शॉर्ट्स पोस्ट करके भी बढ़ा लेंगे और एक बार 100 सब्सक्राइबर्स हो जाए तो फिर 200, फिर 500, फिर 1000 बहुत ही जल्दी हो जाते हैं। watch time बढ़ाना थोड़ा सा मुश्किल काम है, जिसे हम इस वीडियो में आसान बनाएंगे। स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका आपके ही अपने चैनल TipsWala पर। वीडियो अभी तक आपको अच्छी लग रही है तो एक लाइक बटन जरूर आप हिट कर दो और आपका कोई भी सवाल हो कमेंट्स में पूछो और Instagram पर मुझे फॉलो करके डीएम करो अगर पर्सनली आप मुझसे बात करना चाहते हो, कोई सवाल करना चाहते हो। तो चलिए समझते हैं इस प्रोसेस को। मोनेटाइजेशन के प्रोसेस को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, पहला watch time और दूसरा सब्सक्राइबर्स। सबसे पहले हम watch time पर फोकस करेंगे। 4000 घंटे का मतलब होता है 2,40,000 मिनट्स। YouTube पर जनरली एवरेज रिटेंशन 30 से 40% का होता है। अब आप पूछोगे कि भाई TipsWala ये रिटेंशन क्या होता है? रिटेंशन का मतलब है आपकी ऑडियंस ने आपकी वीडियो का कितना परसेंटेज देखा है। जिन वीडियोस की ऑडियंस रिटेंशन ज्यादा होती है YouTube उन्हें ज्यादा लोगों तक पहुंचाता है। एक 30 सेकंड की शॉर्ट जिसकी रिटेंशन 15 सेकंड है, उसे एक 10 मिनट के लॉन्ग वीडियो जिसे सिर्फ 2 मिनट का रिटेंशन मिला है उससे ज्यादा व्यूज मिलेंगे। जैसा कि हमने अभी समझा, YouTube पर एवरेज रिटेंशन 30 से 40% होती है, तो 40% के हिसाब से 10 मिनट की वीडियो को 4 मिनट का रिटेंशन मिलेगा, यानी एक व्यू से आपको 4 मिनट का watch time मिलेगा। अगर एक वीडियो पे 1000 व्यूज आते हैं तो सिर्फ उस वीडियो से आपको 4000 मिनट का watch time मिल जाएगा। 60 वीडियो से 2,40,000 मिनट का watch time मिलेगा, मतलब कि 4000 घंटे का watch time. डेली एक वीडियो अगर आप डालते हो तो सिर्फ 60 दिनों में 4000 घंटे का watch time पूरा हो जाएगा। अब इसी एग्जाम्पल को हम 10,000 व्यूज पर वीडियो वाले सिचुएशन में समझते हैं। 40% रिटेंशन के हिसाब से एक वीडियो से अब आपको 40,000 मिनट्स का watch time मिलेगा। 6 वीडियो से आपको 2,40,000 मिनट यानी कि 4000 आवर्स का watch time जो हमें मोनेटाइजेशन के लिए चाहिए थी 7 दिनों में मिलेगा अगर आप रोज एक वीडियो पोस्ट करते हो तो। क्या ये सब आपको इंपॉसिबल लग रहा है अभी तक? तो सबसे पहले हम इस चैनल को देखते हैं जिसके 2,57,000 सब्सक्राइबर्स है और हाँ, इसने सिर्फ एक महीने पहले ही चैनल स्टार्ट किया। अब आप इस चैनल को अगर देखो तो इस बंदे के 3.72 मिलियन सब्सक्राइबर्स है जिसने इसी साल जनवरी के मंथ में अपना चैनल स्टार्ट किया। अब सवाल यह है कि व्यूज कैसे लाएं? बात ऐसी है कि लोग आपकी वीडियो को तभी देखेंगे जब उस पर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहला काम होता है लोगों को क्लिक करने पे मजबूर करना, और इसके लिए आपको चैनल की CTR बढ़ानी पड़ेगी। अब आप पूछोगे कि सीटीआर क्या होता है? सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट, यानी कि Formula अगर हम बोले तो नंबर ऑफ क्लिक्स को डिवाइड कीजिए आप नंबर ऑफ इंप्रेशंस के साथ और मल्टीप्लाई कीजिए 100 से, तो यहां आपको मिल जाएगा सीटीआर। आसान भाषा में अगर मैं बताऊं तो 100 लोगों ने अगर आपकी वीडियो का थंबनेल देखा है और उनमें से 6 लोगों ने वीडियो पर क्लिक किया है तो उस वीडियो का सीटीआर 6% होगा। YouTube पर 2 से 10% का सीटीआर नॉर्मल होता है। अगर 4 से 5% से कम आपकी वीडियो की सीटीआर है, इसका मतलब आपको वीडियो पर काम करने की काफी ज्यादा जरूरत है। अब आप पूछोगे कि सीटीआर कैसे बढ़ाएं? सीटीआर बढ़ाने के लिए आपको मेनली 3 चीजों पर काम करने की जरूरत है, थंबनेल, टाइटल और डिस्क्रिप्शन। ये कॉन्सेप्ट कुछ इस तरीके से काम करता है कि जैसे आप किसी मूवी का पोस्टर, नाम और ट्रेलर देख के ये डिसीजन लेते हो कि आपको वो मूवी देखनी है या नहीं। इसके बाद आपको अपनी वीडियो के पहले 10 सेकंड्स में प्रूफ या एक्शन डालना पड़ेगा। अब ये प्रूफ और एक्शन क्या होता है मैं अभी आपको समझाता हूं। आसान भाषा में अगर मैं समझाऊं तो अगर आप फाइनेंस या मनी मेकिंग वीडियोस बनाते हो तो आपको अपनी अर्निंग्स शुरू में दिखानी पड़ेगी। अगर YouTube ग्रोथ वाली वीडियोस आप बनाते हो तो आपको पहले अपने चैनल का रिजल्ट्स दिखाना पड़ेगा, जैसे कि ऑलरेडी मैंने इस वीडियो पर दिखाया और आपने देख भी लिया है। अगर आप व्लॉग या इंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हो तो वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट पहले 10 सेकंड्स में आपको दिखाने की जरूरत है, ताकि आपकी ऑडियंस को लगे कि वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अब आपको वीडियो की शुरुआत में थोड़ी मिस्ट्री रखनी पड़ेगी ताकि ऑडियंस को यह समझ में आ जाए कि वीडियो में कुछ अमेजिंग चीजें होने वाली है, लेकिन क्या होने वाली है इसके लिए उन्हें पूरी वीडियो देखनी पड़े। आपको अगर किसी वायरल टॉपिक पर वीडियो बनाना है तो आप अपने चैनल के एनालिटिक्स के अंदर जाकर रिसर्च सेक्शन में हाई सर्च वॉल्यूम वाले टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हो। और अगर ट्रेंडिंग वीडियोस पर वीडियो बनाना है तो गूगल ट्रेंड्स पर जाकर अपनी कंट्री सेलेक्ट करो और पिछले 5 से 7 दिनों के अंदर ज्यादा सर्च वाले टॉपिक्स पे वीडियो बना दो। और अगर आप 3 मिनट के अंदर अपनी वीडियोस को मोबाइल यूज करके रैंक करना चाहते हो YouTube पर, तो ये वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाकर रखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर अभी इसके बाद देखो।
दोस्तों ये वीडियो आपको अगर इतनी सी भी अच्छी लगी ना तो एक लाइक बटन दबाकर आप मेरा मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि ऐसी ही वीडियो मैं जब भी फ्यूचर में बनाऊं आपको सीधा नोटिफिकेशन मिल जाए आपके चैनल पर। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मैं दोबारा आपसे बहुत ही जल्द मिलूंगा ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ। आज के लिए टाटा।